ओम शांति। मेरा भारत स्वस्थ भारत के अंतर्गत स्वास्थ्य परिचर्चा में सभी दर्शकों का स्वागत है। अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, तुझे क्या चाहिए ज़िंदगी, तो हो सकता है कि आप कहें धन चाहिए, पैसा चाहिए, लेकिन आज के इस दौर में मैं समझती हूँ कि हर एक को खुशी चाहिए और जीवन का हर एक पल खुशी से ही जीवन जीना चाहिए। लेकिन ज़िंदगी में कुछ एक पल, कुछ एक ऐसे लम्हे आते हैं जो इमोशनल होते हैं, चैलेंजिंग होते हैं, और ये सब बातें हम सभी जानते भी हैं। लेकिन ज़रूरत है हमारी सोच की कि हमारी सोच बहुत अच्छी होनी चाहिए। हम अपने तन और मन को स्वस्थ रखें, अपने स्वास्थ्य पर और अपने मन पर भी पूरा पूरा ध्यान दें, जो कि हम अपना ध्यान नहीं दे पाते हैं, जिसके पहले हम पिछले एपिसोड में हम भी सुनते आए हैं। और आज हम विशेष विषय पर बात करने जा रहे हैं Anaemia के बारे में। WHO की रिपोर्ट के मुताबिक पूरी दुनिया में लगभग दो अरब लोग Anaemia से ग्रस्त हैं और ख़ासकर उसमें विशेष महिलाएं हैं। तो Anaemia क्या है, इसके लक्षण क्या हैं और क्या कारण है, और बहुत ज़रूरी है उसके लिए कि जागरूकता कितनी ज़रूरी है, उसकी जानकारी कितनी ज़रूरी है, ये सब हम जानेंगे अपन जो हमारे बीच में है स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर पुष्पा पांडे जी। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आपका इस स्वस्थ परिचर्चा प्रोग्राम में बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार, ओम शांति।
नमस्कार, ओम शांति।
डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आज हम Anaemia के बारे में बात करने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले कि जो हमने पिछले एपिसोड में मेंसेस से संबंधित जानकारियाँ ली थी, तो उसके लिए हमारे दर्शकों से कुछ प्रश्न, कुछ सवाल आए हैं, तो मैं उससे पहले आपसे उन दर्शकों के सवाल पूछना चाहूँगी।
जी। जी, बिल्कुल।
सबसे पहला सवाल ये है कि आपने उस दौरान मेंसेस के दौरान कॉटन की बात की थी, तो क्या वो कॉटन मार्केट में उपलब्ध हैं और किस रेट में मिल सकते हैं?
कॉटन पैड्स,
हाँ, कॉटन पैड जो हैं वो किस रेट में मिल सकते हैं?
वो अभी तो कॉटन पैड्स हर दुकान में अवेलेबल नहीं है, अभी पुराने ही आ रहे हैं और अमेज़ॉन से मंगवाया जा सकता है और बहुत कॉस्टली नहीं होते हैं ये, क्योंकि एक बार मंगवा लो तो वो फिर से रीयूजेबल होता है, तो उसके हिसाब से काफ़ी सस्ता होता है और ये घर में भी बनाया जा सकता है।
जी। जी जी। जी जी। हम्म हम्म। अच्छा, घर में भी बनाए जा सकते हैं, जैसे पहले की महिलाएं जो
घर में भी बनाया जा सकता है, हाँ, कि वो कपड़ों के चार पांच परत लेके ऐसे उसको घर में भी अच्छे से सिला जा सकता है।
साफ कॉटन का अच्छे से लेके
हाँ, कॉटन मतलब जो अ, कपड़े होते हैं ना, जो सूती कपड़े होते हैं, उनसे बनाया जा सकता है।
जी जी जी। जी जी जी। अच्छा, आ, डॉक-, डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, दूसरा सवाल हमारे दर्शकों की तरफ से है। जैसे कि आपने बताया पैप स्मीयर के बारे में कि इसके साथ में आपने टेस्ट भी बताए, तो क्या कैंसर से जुड़ा है और इसके लक्षण क्या हैं?
हम्म। हम्म। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, ये टेस्ट जो होता है कैंसर से ही जुड़ा हुआ है, कैंसर के प्रिवेंशन के लिए जुड़ा हुआ है, उसको स्क्रीनिंग टेस्ट कहा जाता है।
जी। हम्म, हम्म।
ये हर महिला को कैंसर से बचने के लिए ये कराना चाहिए।
जी। हम्म, हम्म।
और हमारे देश में जागरूकता नहीं है, इसलिए कोई भी महिला ये टेस्ट कराती नहीं है।
हम्म, हम्म।
तो कैंसर के लक्षण वैसे तो उसके पहले ही कराना चाहिए, इसलिए उसको स्क्रीनिंग टेस्ट कहते हैं।
हम्म, हम्म।
और अगर उसके लक्षण दिखाई देने पड़ते हैं तो फिर तो ज़रूर कुछ ना कुछ हो गया है। लेकिन उन महिलाओं को हम ज़्यादा बोलते हैं पैप स्मीयर ज़रूर ही कराना चाहिए जिनको अगर लंबे समय तक डिस्चार्ज आ रहा हो।
जी।
डिस्चार्ज आता है, वेजाइनल डिस्चार्ज जिसको कहते हैं, और उसमें फाउल स्मेलिंग अगर हो गया है
जी।
तो फिर उसमें ज़रूर ध्यान देने वाली बात है कि ज़रूर कुछ अंदर गड़बड़ हो रहा है, क्योंकि क्रॉनिक इन्फेक्शन जो होता है वो भी कैंसर में कन्वर्ट हो जाता है।
जी, जी।
दूसरा, अगर ब्लीडिंग होती है, ब्लीडिंग होती है इर्रेगुलर, कभी भी ब्लीडिंग हो जाती है तो फिर भी उसमें हो सकता है।
हम्म, हम्म। हाँ जी, हाँ जी।
या फिर कहीं दर्द हो रहा है, है ना, नीचे लगातार दर्द बना हुआ है, लगातार लगातार दर्द होने के बाद भी ये भी इसमें हो सकता है संभावना।
हम्म। जी। तो कैंसर का हो सकता है। आ, दूसरा प्रश्न हमारे बीच में है दर्शकों की तरफ से कि जैसे आपने ब्रेस्ट कैंसर की बात की थी, जो उसमें गठानें हो जाती हैं, तो जो गठानें हैं उनको निकालने के बाद जो हमारी मेंसेस प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाती है क्या?
जी। जी। मेंसेस प्रॉब्लम में कैंसर की गठान से ऐसा संबंध नहीं होता है।
जी।
वो तो कैंसर जो हार्मोन रिलेटेड होता है वो रिप्रोडक्टिव सिस्टम अलग होता है और कैंसर की गठान ये अलग होती है, इससे उसका कोई संबंध नहीं रहता है।
हम्म, हम्म। जी।
लेकिन हाँ, ये भी आपका प्रश्न हो सकता है कि जो दर्शक ने किया है कि कैंसर का गठान हटाने से क्या कैंसर ठीक हो सकता है, ये भी एक उसका ये है।
हाँ जी। हम्म, हम्म। जी।
तो हम ये बतलाना चाहेंगे कि कैंसर का जो गठान है हटाने के लिए उसके बहुत वैरायटी ऑपरेशन होते हैं, और उसको या तो सिर्फ वो गठान ही हटाई जाती है, जिसको लोकल कहते हैं कि सिर्फ आपने लंप लंपेक्टोमी अर्थात कि सिर्फ वो लंप निकाल दिया, या फिर उसके साथ लिम्फ नोड्स भी निकाले जाते हैं और बड़ी सर्जरीज भी की जाती हैं।
हम्म, हम्म। जी।
और उसके साथ ही साथ ऑपरेशन के अलावा भी सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको कैंसर की गठान निकालने से कैंसर बिल्कुल ठीक हो जाएगा, उसके साथ ही भी किसी किसी को रेडिएशन दिया जाता है, और रेडिएशन के साथ कईयों को कीमोथेरेपी भी दी जाती है, कीमोथेरेपी भी दी जाती है।
जी। हाँ जी। अच्छा, कीमोथेरेपी ये कितने समय तक दी जाती है कीमोथेरेपी?
ये सब अलग-अलग होता है, डिपेंड करता है कि आपका किस स्टेज में है, कैसा है।
जी।
तो ये तो फिर बाद में सर्जन डिसाइड करता है कि उसमें देना है कि नहीं देना है, ये बाद की बात होती है।
हाँ जी। नहीं देना है। जी। जी।
आ, ये तो हुई सवालों की बात डॉक्टर पुष्पा जी। अभी हम बात करेंगे आज Anaemia के बारे में।
बिल्कुल।
तो सबसे पहले एक बेसिक जानकारी कि Anaemia क्या है।
Anaemia का अगर हम सिंपल सा अर्थ लें तो उसका अर्थ होता है खून की कमी होना।
हम्म।
शरीर में किसी भी कारण से खून की कमी होना Anaemia कहलाता है।
जी।
और इसमें इसके ग्रेडिंग अलग-अलग होते हैं, बहुत कमी भी हो सकती है, थोड़ी कमी भी हो सकती है।
हम्म।
और हम इसको बहुत सरल शब्दों में समझ सकते हैं कि हमारा जो शरीर है उसमें रक्तवाहिका प्रणाली होती है और उसमें रक्त बहता है, तो रक्त में दो मेन चीज़ों से बनता है।
जी।
एक तो जो लिक्विड पार्ट होता है उसको प्लाज्मा कहा जाता है, और जो दूसरा जो लाल लाल रंग दिखाई देता है ना, जिसके कारण लाल रंग होता है, वो जो लाल रंग होता है वो सेल्स के कारण होता है, उसको आरबीसीज बोलते हैं।
प्लाज्मा। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
तो ये जो आरबीसीज होती हैं इसमें हीमोग्लोबिन नाम का कंटेंट होता है, जो कि जिसमें आयरन भी रहता है और ग्लोबिन अर्थात प्रोटीन, मतलब हीम और ग्लोबिन, इसमें आयरन प्रोटीन से ही मिलकर बना हुआ होता है।
हाँ जी। हम्म हम्म।
तो आरबीसी के पास ये पावर होती है कि वो ऑक्सीजन ले जाता है और हर अंग के को ये सप्लाई करता है, शरीर के हर अंग को सप्लाई करता है।
हम्म हम्म।
तो अगर किसी भी कारण से ये आरबीसी जो रेड दिखाई देते हैं, या तो उनकी कमी हो जाए, मतलब नंबर ऑफ आरबीसीज कम हो जाए, या फिर जो आरबीसी हैं उनमें हीमोग्लोबिन कंटेंट कम हो जाए, तो दोनों ही कारण से ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाती है और वो Anaemia कहलाता है।
जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म जी। जी। आ, ये तो हुई Anaemia की जानकारी कि Anaemia क्या है। अब Anaemia कितने प्रकार के होते हैं ये हमारे दर्शकों को बताइए।
हाँ, हमारे देश में मुख्य जो कारण है वह तो आयरन डेफिशिएंसी है या न्यूट्रिशनल है।
आयरन डिफेंस
डेफिशिएंसी या न्यूट्रिशनल, क्योंकि हमारा डेवलपिंग कंट्री है, तो डेवलपिंग कंट्री हमारे जो अधिकतर आबादी वो गांव में बसती है, तो गांव में अभी भी न्यूट्रिशन बहुत प्रॉपर नहीं है और उसके कारण गांव में Anaemia तो बहुत ही ज़्यादा है।
जी। हम्म। जी।
और इसका एक तो आयरन डेफिशिएंसी और दूसरा जो पर्नीशियस Anaemia कहलाता है, पर्नीशियस Anaemia अर्थात बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी होती है और फॉलिक एसिड इसकी भी डेफिशिएंसी के कारण ये मेगलोब्लास्टिक Anaemia कहलाता है।
जी।
तो ये तो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी होती है। और जो दूसरा एक होता है वो होता है जेनेटिक।
जेनेटिक।
जेनेटिक में एक है थैलेसीमिया और दूसरा है sickle cell anaemia.
Thalassemia, thalassemia क्या होता है पुष्पा?
थैलेसीमिया जो होता है वो जैसे हमने कहा जेनेटिक होता है,
हम्म, हम्म।
तो हमारे शरीर में एक तो आयरन डेफिशिएंसी के कारण हमने जैसे सुना, फिर इसमें जो ग्लोबिन पार्ट होता है, क्योंकि हीमोग्लोबिन दो पार्ट से मिलकर बना होता है ना, तो एक हीम तो आयरन होता है, दूसरा ग्लोबिन होता है।
जी, जी। हम्म, हम्म।
तो अगर इसमें कुछ डिस्टरबेंस हो जाए, हाँ, तो उसके कारण ये प्रॉब्लम होती है।
हम्म।
और जो थैलेसीमिया होता है ये पेरेंट्स के कारण, जेनेटिक का अर्थ ही होता है जो कि पेरेंट्स से आता है, पेरेंट्स से ट्रांसफर होता है।
जी। जो पेरेंट्स में है वो बच्चे के अंदर आ सकता है।
हाँ, और इसमें आरबीसीज जो होते हैं वो आरबीसीज जो उनकी एज होती है वो 120 दिन होती है, लेकिन थैलेसीमिया में इसमें लगभग 20-30 दिन हो जाती है।
जी। हम्म, हम्म। हाँ जी।
तो इसमें बहुत जल्दी ये आरबीसीज खत्म हो जाते हैं।
हम्म, हम्म।
जब आरबीसीज खत्म हो जाते हैं मतलब नंबर ऑफ आरबीसीज कम हो जाते हैं, तो उनकी ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी जो होती है वो कम हो जाती है, तो अपने आप ही Anaemia डेवलप हो जाता है।
हम्म, हम्म। जी, जी। जी।
और दूसरा जो इसमें हमने बताया सिकल सेल Anaemia, ये भी जेनेटिक होता है।
जी। अच्छा। आ, डॉक्टर पुष्पा जी, ये तो ही कि Anaemia कितने प्रकार के?
नहीं, और भी इसके प्रकार हैं, ये तो दो प्रकार हमने बताए कि सिकल सेल, और जो तीसरे प्रकार का जो वो होता है, ये मान लीजिए क्रॉनिक इन्फेक्शन है किसी को, है ना, किडनी का इन्फेक्शन है, तो किडनी से एरिथ्रोपोइटिन रिलीज होता है।
अच्छा। हम्म, हम्म। हम्म। जी।
जब एरिथ्रोपोइटिन जो कि आरबीसीज में सहयोग देता है, बनने में हीमोग्लोबिन के कंटेंट में सहयोग देता है, तो अगर एरिथ्रोपोइटिन में डिफेक्ट है तो किडनी में गड़बड़ होगा और तो क्रॉनिक इन्फेक्शन के कारण ये हो सकता है।
हाँ जी।
चाहे इन्फेक्शन के क्रॉनिक इन्फेक्शन मतलब कि लंबे समय तक जो भी इन्फेक्शन कहें।
क्रॉनिक इन्फेक्शन ये क्या होता है? पुष्प
तो जैसे कि हमने तीसरे प्रकार का बतलाया कि इसका कारण होता है कि chronic infection. Chronic infection kidney में अगर है तो वो एरिथ्रोपोइटिन के कारण हीमोग्लोबिन बनाने में सहायक होता है, तो उसके कारण भी प्रॉब्लम हो सकती है और Anaemia हो सकता है।
हम्म।
और जो चौथा कारण होता है वो हेमरेजिक होता है।
प्रकार। जी।
अगर बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो गई तो ब्लीडिंग होने के बाद भी हीमोग्लोबिन तो अपने आप कम हो जाएगा क्योंकि आरबीसीज कम हो जा रहे हैं।
हम्म, हम्म।
और एक Anaemia होता है एप्लास्टिक Anaemia, मतलब बोन मैरोज, जो हमारी हड्डियां होती हैं उनमें बोन मैरो होता है, तो उसमें भी सेल्स ये बनती हैं, और अगर उसमें डिस्टर्बेंस है तो भी फिर आरबीसी बनने में दिक्कत होती है।
जी। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये डिफरेंट डिफरेंट कारण होते हैं जिसके कारण के Anaemia हो सकता है। और ये प्रकार भी, या तो आप प्रकार कह लो,
जी। जी, जी। तो डॉक्टर पुष्पा जी, आपने बताया कि Anaemia के प्रकार होते हैं और साथ में कुछ कारण भी बताए, लेकिन अगर हम कारणों की बात करें, कारण कहें या बड़े कारण, और क्या हो सकते हैं इसमें?
कुछ कारण भी है। हम्म। हाँ, और भी अन्य कई कारण होते हैं, जैसे कि मान लीजिए अब मलेरिया है और मलेरिया रीजन में उसको एंडेमिक एरिया जिसको जहाँ कहा जाता है कि जहाँ पर मलेरिया बहुत ज़्यादा कॉमन है, जो कि मच्छर काटने से होता है, सभी जानते हैं उसको, सभी जानते हैं, तो उसमें भी क्रॉनिक Anaemia हो जाता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म हम्म हम्म। मच्छर काटने से होता है गांव क्षेत्र में। जी। जी।
और Anaemia उसमें तो होता ही है, साथ ही साथ ये जो खेतों में जो काम करते हैं ना, खेतों में जब काम करते हैं तो हुकवर्म इन्फेक्शन इन्फेस्टेशन हो जाता है, और हुकवर्म के कारण फिर हुकवर्म जो होता है ये खेतों में पाया जाता है, और खेतों में ऐसा जीव होता है, तो उस जीव के कारण अगर ये पैरों में पैरों में आ जाता है, अगर आप नंगे पैर चलो तो आपके पैर से वो चला जाता है और वो सारे खून को भी ले लेता है।
हम्म हम्म। ये हुक्मा इन्फेक्शन क्या होता है? जी। पैरों में होता है। जी, पैरों में होता है। हम्म हम्म। जी।
तो इसी कारण बहुत सारे स्कूलों में भी डीवर्मिंग भी किया जाता है।
हम्म।
वर्म भी एक बहुत बड़ा कारण है कि जैसे राउंड वर्म ये भी होता है, ये भी आंतों में चिपक जाता है और सारे ब्लड को सोख लेता है, तो डीवर्मिंग भी किया जाता है।
हम्म हम्म। जी।
एल्बेंडाजोल जो टैबलेट होती है वो दी जाती है।
हम्म।
तो एडोलेसेंट पीरियड में स्कूलों में भी दिया जाता है, और यहाँ तक कि जब हम लोग प्रेग्नेंट लेडीज़ होती हैं ना, उनको भी देते हैं।
हम्म हम्म। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, तो ही कारणों की बात, आ, स्ट्रेस भी इसका कारण है क्या?
हाँ, स्ट्रेस तो डायरेक्ट तो नहीं, लेकिन अगर हम इनडायरेक्ट कहें तो इनडायरेक्ट कारण तो है ही, क्योंकि मुझे याद आ रहा है कि अभी कुछ समय पहले मेरे पास एक प्रेग्नेंट लेडी आई थी और वो करीब नाइन मंथ्स उसको प्रेगनेंसी थी
हम्म। हम्म हम्म। जी।
और सीवियर Anaemia था।
हाँ जी।
तो सीवियर Anaemia अर्थ होता है उसका कि सेवन ग्राम से अगर कम हो गया है, है ना, तो उसको बहुत कम हीमोग्लोबिन था।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो हमने उससे पूछा कि क्या तुम्हारे यहाँ आंगनवाड़ी नहीं है, तुमको आयरन नहीं मिलता है?
हम्म हम्म।
क्योंकि आजकल गवर्नमेंट तो बहुत सप्लाई करती है ना इसको।
हाँ जी, गवर्नमेंट तो
तो हमने उसको बोला कि भाई तुमने आयरन नहीं लिया क्या? तो बोले नहीं हमने नहीं खाया। तो हमने कहा क्यों नहीं खाया? तो उसने अपने पर्स खोला और पर्स से आयरन निकाल के टैबलेट रख दी।
जी।
पूरी की पूरी हंड्रेड जो टैबलेट होती है ना वो सप्लाई होती हैं।
जी।
तो उसने सारी की सारी टैबलेट निकाल कर उसने रख दी। तो हमने कहा तुम्हारे पास ये टैबलेट है और तुमको इतना सीवियर Anaemia है, क्या बात है, तुमने खाई नहीं क्या टैबलेट? तो उसने कहा कि नहीं मैडम हमने नहीं खाई। तो हमने कहा क्यों नहीं खाया? बोले मेरे घर में बहुत टेंशन है, मेरी सास मुझे बहुत परेशान करती है और ये प्रेगनेंसी मैं चाहती भी नहीं थी।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अब मुझे पता ही तब चला जबकि फाइव मंथ्स हो गई थी, तो अब मैं कुछ कर भी नहीं सकती थी, मुझे तो चाहिए ही नहीं, तो इसलिए मैंने खाया ही नहीं।
हम्म स्ट्रेस के कारण। जी।
स्ट्रेस के कारण तो इनडायरेक्ट असर तो हुआ ना।
जी जी।
अगर हम किसी को दें और उसकी इच्छा ही नहीं है तो आप उसको कुछ भी दे दो, तो हम बहुत सारे लोगों को देखते हैं गवर्नमेंट इतनी सप्लाई करती है और जब आंगनवाड़ी जो सब लोग विजिट करते हैं उनके यहाँ, तो देखते हैं घर में यहाँ वहाँ पड़ी रहती है, वो लोग खाते ही नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म। हाँ जी। खाते ही नहीं, ध्यान नहीं देते अपनी पर।
एक तो उसकी वैल्यू भी नहीं समझते हैं और थोड़े साइड इफेक्ट मान लो उसको हुआ, थोड़ी सी वॉमिटिंग हुई, कॉन्स्टिपेशन हुआ, तो फिर बस वो खाना बंद कर देते हैं और या फिर स्ट्रेस होता है।
जी। हम्म।
तो स्ट्रेस एक बहुत बड़ा कारण है Anaemia का, क्योंकि फिर वो न्यूट्रिशन भी प्रॉपर प्रॉपर नहीं लेती ना, क्योंकि इसमें आयरन तो टैबलेट तो लेना ही पड़ता है, लेकिन उसके साथ साथ प्रॉपर न्यूट्रिशन भी चाहिए, तो स्ट्रेस एक इनडायरेक्ट कारण तो है ही।
जी। कारण है। जी। जी जी। जी। आ, जैसे अभी तक हमारे बीच में कारणों की बातें चल रही हैं, तो एक और सवाल मेरे मन में आया डॉक्टर पुष्पा जी, वो ये है कि Anaemia के पेशेंट ज़्यादा महिलाएं पाई जाती हैं, तो ऐसा क्या है जो ज़्यादा Anaemia महिलाओं में पाया जाता है?
हम्म, हाँ, सबसे बड़ा कारण महिलाओं में Anaemia होने का तो यही है कि महिलाओं को हर मास, हर मंथ मेंसेस होता है और मेंसेस में ब्लड जाता है, ब्लड मतलब आरबीसीज जाते हैं और आरबीसीज मतलब कि वो आयरन लॉस होता है।
हम्म। हम्म। मेंसेस प्रॉब्लम होती जी। हम्म। जी। जी।
तो आयरन लॉस होने के कारण जो फीमेल्स की जो डिमांड होती है आयरन की, वो ज़्यादा हो जाती है, तो ये एडोलेसेंट एज से ही ज़्यादा हो जाती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
दूसरी बात कि जो प्रेगनेंसी होती है वो भी महिलाओं को होती है और प्रेगनेंसी के समय भी आयरन डिमांड ज़्यादा हो जाती है, तो वो भी उनको पूरा प्रॉपर नहीं मिल पाता है।
जी जी। हम्म।
ड्यूरिंग लैक्टेशन, है ना, जब ब्रेस्ट फीड कराते हैं बच्चे को, तब भी आयरन डिमांड और ज़्यादा ही रहती है, तो उस समय भी प्रॉपर नहीं मिल पाता है।
हम्म। जी।
और तीसरी बात ये होती है कि जो न्यूट्रिशन होता है वो महिलाएं अपना ध्यान नहीं देती।
हाँ जी।
भले पढ़े लिखे घर में भी आप देखो कि पहले वो बच्चों को खिलाएंगी और अपने पति का भी ध्यान रखेंगी, संबंधियों का ध्यान रखेंगी, लेकिन खुद जो लास्ट बनता है, अब वो बनाते बनाते इतना थक जाती हैं कि अपने लिए कुछ भी नहीं खाती हैं, फिर से नहीं बनाती हैं, क्योंकि थक भी इतना जाते हैं तो जो रूखा सूखा है वो खा लेती हैं, तो उनकी सप्लाई भी उनको नहीं हो पाती है।
जी, सभी का ध्यान रखती हैं लेकिन अपना ध्यान नहीं रख पाती हैं। जी। ध्यान रखेंगी। जी। जी।
और एक बात और कि जब खेतों में जो महिलाएं जाती हैं, वो भी पुरुष तो भले चप्पल पहने, अब महिलाएं अपना ध्यान तो रखती नहीं हैं, तो वो चप्पल भी नहीं पहनती हैं, तो खेतों में उनसे हुकवर्म इन्फेस्टेशन भी ज़्यादा हो जाता है, इसलिए भी ये प्रॉब्लम हो जाती है।
हम्म हम्म। जी। हो जाती है। आ, ये तो हुई कारणों की बात। तो अगर हम बात करें इनके सिम्टम की, लक्षण की, तो इनके लक्षण क्या होते हैं Anaemia के?
हाँ, मतलब कैसे पता चले, इस सबको जागर
कैसे मालूम चले कि हमको Anaemia हुआ है?
ये जागरूक होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है।
हम्म।
तो Anaemia की डिफरेंट ग्रेडिंग होती है, माइल्ड, मॉडरेट और सीवियर, है ना।
जी। जी।
माइल्ड मतलब कि कम, तो जैसे हमने कहा कि 12 से अगर कम है, ग्यारह है, तो ये माइल्ड कहलाता है।
हम्म। हम्म हम्म। माइल्ड कहलाएगा।
और हो सकता है माइल्ड में किसी को कोई तकलीफ ना हो, कोई इसमें माइल्ड Anaemia में कोई ज़्यादा तकलीफ नहीं होती है।
जी।
और कभी-कभी सांस फूल सकती है, थोड़ी तकलीफ हो सकती है, लेकिन ज़्यादातर तक
हम्म, बारह ग्राम से कम हो तो सांस फूल सकती है।
बहुत ज़्यादा नहीं फूलती है उसमें, बहुत कम, थोड़ी बहुत तकलीफ, ज़्यादा वैसे एसिम्टोमेटिक ही हम इसको कहते हैं, ज़्यादा तकलीफ नहीं होती है।
अच्छा, थोड़ी बहुत तकलीफ हो जी। जी जी।
मॉडरेट से हमको वो दिखाई देता है।
हम्म हम्म।
तो मॉडरेट से जो दिखाई देता है तो हर एज में हमको अलग-अलग पता चलता है।
हम्म।
जैसे जो मान लीजिए छोटे बच्चे हैं या एडोलेसेंट एज है और उनका स्कूल में मन नहीं लग रहा है, उनका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, उनको ऐसा लगता है कि हम अपने दोस्तों से बात ना करें, वो थोड़े से अशांत रहते हैं, थोड़े से चिड़चिड़ेपन रहने लगते हैं, क्योंकि ऑक्सीजन सप्लाई कम होती है।
जी। हम्म हम्म हम्म। जी। हाँ जी। कमज़ोर हो जाते हैं। हम्म हम्म।
अब ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम है तो हर भाग में, शरीर के हर हिस्से में ऑक्सीजन कम जाएगा ना, तो मस्तिष्क में भी कम जाता है, तो उनको अच्छा नहीं लगता है, तो उनका आईक्यू भी कम होने लगता है।
जी जी। हम्म हम्म हम्म।
तो बहुत सारे जो पेरेंट्स होते हैं बच्चों को लेकर आते हैं कि पता नहीं इसको क्या प्रॉब्लम हो गई है, आजकल ये स्कूल जाने की इच्छा भी नहीं करता है, दिन भर सोता रहता है, उठता भी नहीं है। तो अगर आप चेक कराओ तो पता चलता है कि हीमोग्लोबिन कम है।
जी।
तो उस एज से ये प्रारंभ हो जाता है। फिर उसके बाद अगर हम शरीर में और भी ज़्यादा लक्षण देखें तो सबसे जो मुख्य लक्षण है वो दूर से दिखाई देता है कि जो चेहरा भी होता है या बिल्कुल पेल जैसा हो जाता है, जैसे पिंक होना चाहिए ना शरीर, जब हीमोग्लोबिन अच्छा होता है तो शरीर बिल्कुल पिंक दिखाई देता है, ओंठ भी पिंक दिखाई देते हैं, है ना।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
और जो कंजक्टाइवा इसको हम कहते हैं, तो अगर हम इसको देखेंगे तो ये भी पिंक दिखाई देता है नॉर्मल, लेकिन जो एनीमिक जो पेशेंट होते हैं उनका यह पेल हो जाता है।
जी। पिंक दिखाई देती है। जी।
और उसके साथ ही फिर और अगर ज़्यादा बढ़ जाता है तो ज़्यादा बढ़ने में और भी ज़्यादा हमारे जैसे नेल्स होते हैं, नेल्स भी ब्रिटल हो जाते हैं, ब्रिटल टूटने लगते हैं और बिल्कुल कमज़ोर से हो जाते हैं, फ्लैट हो जाते हैं, इनको कॉइलोनिकिया कहा जाता है।
हम्म। जी। जी जी।
और साथ ही ज़्यादा होता है तो फिर श्वास भी फूलने लगती है, धड़कन बढ़ने लगती है, थोड़ा सा भी चलो तो बहुत सारी कमजोरी लगने लगती है।
जी।
तो ये कमजोरी का भी बहुत बड़ा कारण होता है क्योंकि ऑक्सीजन तो उसके शरीर में कम मिल रही है। साथ ही पैर जो होते हैं ना, पैरों में सूजन आ जाता है, हाँ, और काफ़ी मोटे-मोटे उसमें पैर हो जाते हैं। और अगर हम हार्ट में सुनते हैं तो यहाँ पर कि हमको धड़कन के उसमें जिसको मरमर कहते हैं, हम मेडिकल भाषा में उसको मरमर कहते हैं, वो भी सुनाई देने लगता है।
जी जी। देने लगती है।
और जैसे पेट में भी स्प्लीन होता है इधर, तो स्प्लीन जो होता है उसका साइज़ बढ़ जाता है।
जी।
तो इस तरह से और साइन है, और भी और बहुत सारे कई सिम्टम हैं। जैसे क्या होता है कि कई लोगों को बर्फ़ खाने की इच्छा ज़्यादा होने लगती है, इसको पैगोफेजिया कहते हैं।
जी जी। हाँ जी।
मतलब कि Anaemia के कारण, जैसे हमारे यहाँ एक महिला आती थी, जब भी आती थी तो वो हमेशा फ्रिज से बर्फ़ निकाल कर खाती थी। तो मुझे समझ में नहीं आता था कि क्या हुआ, क्योंकि मैंने कभी ध्यान नहीं दिया कि, लेकिन ऐसा संकल्प चला कि बार-बार ये क्यों बर्फ़, और जब मौसम होगा ना ठंडी का तो ठंड में भी वो बर्फ़ खाती थी।
हम्म। जी जी। जी जी।
तो मुझे समझ में नहीं आता था कि ठंड के मौसम में बर्फ़ क्यों खा रही है। तो फिर उसका हमने चेकअप कराया तो उसका हीमोग्लोबिन बहुत कम था, 8 ग्राम था, इसलिए वो इसकी सारी इच्छा होती थी।
हम्म हम्म। कम था। जी। आपने लक्षण बताए कि आ, नींद नहीं आती है, कमजोरी लगती है, चिड़चिड़े बच्चे हो जाते हैं और स्किन जो है पेल हो जाती है और जो नाखून है वो टूटने लगते हैं, सांस फूलने लगती है।
नींद भी नहीं आती, हाँ, कमजोरी हो जाती, फेल हो जाती है काफ़ी, बिल्कुल जी, नाखून भी टूटने लगते हैं। जी जी।
ये सारे आपने कुछ लक्षण बताए।
जी जी।
आ, इस जो लक्षण आपने बताए इसके अलावा जैसे हम बात करें, आपने कहा कि सांस फूलने लगती है, तो इसके अलावा आपके पास और कैसे पेशेंट आते हैं Anaemia के?
Anaemia के पेशेंट ये लक्षणों से तो आते ही हैं हमारे पास, तो चूंकि गायनिक्स प्रॉब्लम से ज़्यादा आते हैं, तो जो ब्लीडिंग के कारण आते हैं, जैसे कि जब उनको मेनोरेजिया होता है, मेनोरेजिया हो जाता है, ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, तो ये भी एक कारण होता है ना उसका Anaemia का, कि अगर ब्लड लॉस आपका ज़्यादा हो रहा है तो वो आते हैं।
हम्म हम्म। हम्म। ज़्यादा पेशेंट, जी। हम्म हम्म।
ये तो गायनिक्स आते हैं। और जब प्रेगनेंसी होती है तो प्रेग्नेंट पेशेंट ज़्यादा आती हैं, उसमें हम ज़्यादा Anaemia देखते हैं, बहुत पेल होता है।
हम्म। हम्म हम्म।
और उसके बाद डिलीवरी के बाद कभी-कभी जब होम डिलीवरीज करवाते हैं तो उसमें ब्लीडिंग ज़्यादा हो जाती है और उसको वो लोग नॉर्मल सोचते हैं, तो उसमें जब ब्लीडिंग ज़्यादा हो जाती है तो भी पूरा हाथ पैर सूजा हुआ रहता है, फिर ऐसे वो उठा कर लाते।
जी।
गाँव में Anaemia बहुत ज़्यादा कॉमन है, क्योंकि अभी भी वैसे तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल डिलीवरी के लिए बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रही है, लेकिन लोग अभी भी घर में करा लेते हैं और वहाँ पर कराने से कभी-कभी ब्लीडिंग भी बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिसको हम पीपीएच कहते हैं, मतलब कि बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग है, क्योंकि नॉर्मल उसको डाइज लोग हैंडल नहीं कर पाती हैं, और क्रॉनिक Anaemia हो जाता है और फिर इस तरह से गायनिक्स प्रॉब्लम लेकर बहुत ज़्यादा हमारे पास आती हैं।
जी। जी। हम्म हम्म। आ, ये तो हुई कुछ लक्षणों की बातें, लेकिन अगर हम इनके टेस्ट, जैसे आपने कहा टेस्ट कराना चाहिए Anaemia की, तो किस प्रकार के टेस्ट होते हैं?
अभी हम आयरन डेफिशिएंसी Anaemia की ही बात कर रहे हैं।
हम्म।
तो iron deficiency anaemia, sickle sickle test और थैलेसीमिया की बात तो अभी हम नहीं कर रहे हैं, अभी हम सिर्फ आयरन डेफिशिएंसी में बता रहे हैं कि हम क्या करते हैं, क्योंकि मैक्सिमम हमारे यहाँ आयरन डेफिशिएंसी है।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तो जब वो आते हैं हमारे पास तो हम उनको सबसे पहले हीमोग्लोबिन टेस्ट ही कराते हैं।
हीमोग्लोबिन टेस्ट।
हीमोग्लोबिन, और एक ये छोटा सा ही टेस्ट होता है, लेकिन आजकल हीमोग्लोबिन की जगह हम सीबीसी जिसको बोलते हैं, कंप्लीट ब्लड जो होता है वो काउंट करवाते हैं, जिससे कि और भी ज़्यादा उसमें,
हम्म हम्म। जैसे आपने हीमोग्लोबिन की बात की, तो स्वस्थ व्यक्ति में कितना हीमोग्लोबिन होना चाहिए?
हाँ, वो जैसे मेल्स में थोड़ा ज़्यादा होता है, थर्टीन ग्राम से ज़्यादा होना चाहिए, और महिलाओं में ट्वेल्व ग्राम, और उससे कम जो होता है वो माइल्ड Anaemia कहलाता है।
हम्म। थर्टीन ग्राम। जी।
तो इतना हीमोग्लोबिन तो इससे ज़्यादा होना ही चाहिए। और हीमोग्लोबिन सीबीसी तो हम कराते ही हैं, उसके साथ सीरम आयरन कराते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
सीरम आयरन, सीरम फेरिटिन कराते हैं कि आयरन अगर उसमें कम आ रहा है मतलब डेफिनेटली ये आयरन डेफिशिएंसी Anaemia है। और अगर इसमें आयरन अगर कम नहीं आ रहा है, फिर आयरन की मात्रा अगर ज़्यादा है फिर भी उसको Anaemia है, फिर हम दूसरे टेस्ट कराते हैं।
जी जी। आ, जैसे आपने कहा कि स्ट्रेस भी इसकी एक वजह है और आप पिछले एपिसोड में भी मेडिटेशन के बारे में बताते आए हैं। आ, इसमें मेडिटेशन का क्या रोल है Anaemia में?
Anaemia में मेडिटेशन का डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों रोल है।
जी। जी।
मेडिटेशन जो भी प्रैक्टिस करता है वो अपनी जीवन प्रणाली को भी ध्यान रखता है, क्योंकि मेडिटेशन सिर्फ ऐसा नहीं है कि पाँच मिनट आप मेडिटेशन करो, मेडिटेटिव लाइफस्टाइल होती है और मेडिटेटिव लाइफस्टाइल जो होती है वो हेल्दी डाइट उसमें लिया जाता है।
हम्म हम्म हम्म। जी। जी।
तो हेल्दी हेल्दी डाइट लेने से भी क्योंकि न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी जो Anaemia होती है वो भी ठीक हो जाता है और उसको फास्ट फूड की तरफ आकर्षण कम होता है, क्योंकि फास्ट फूड की तरफ आकर्षण तभी होता है जब स्ट्रेस होता है।
जी जी। जी। जी।
तो फास्ट फूड एक बहुत बड़ा कारण है, तो हम उससे भी हमको फ़ायदा होता है कि हम हमारे न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी जो Anaemia होता है वो कम होता है और हमारा स्ट्रेस तो ऑलरेडी उससे कम होता ही है, तो ये फ़ायदा होता है उससे।
जी जी। आपने बहुत ही अच्छी तरीके से Anaemia के बारे में बताया, उसके कारण और साथ में उसके कुछ निवारण भी बताया। बहुत बहुत धन्यवाद आपका Dr. Pushpa Pandey जी स्वस्थ परिचर्चा प्रोग्राम में आने के लिए। नमस्कार।
नमस्कार।
आपको बहुत कुछ जानने को मिला इस प्रोग्राम के माध्यम से और आगे भी मिलता रहेगा। और हम यही चाहते हैं कि आप स्वस्थ रहें, खुश रहें, क्योंकि आपको एक छोटी सी किरण मिल चुकी है। जैसे कहते हैं कि किरण चाहे सूर्य की हो चाहे आशाओं की, जीवन के अंधकार को समाप्त कर देती है। ओम शांति। धन्यवाद।
नमस्कार।